स्वयम सहता समू की महिलाओं को मेरे तरब से नमस्कार आप सभी को हमारे प्रेणा टीवी चैनल के तरब से भी नमस्कार दीदी अगर अभी तक आपनी हमारे प्रेणा टीवी चैनल को सस्काइब नहीं किया है तो सबसे पहले दीदी सस्काइब कर ले क्योंकि आपको स्वयम स NRLM के समू में नहीं जुड़ी हैं तो आप जुड़ने की कोशिश करिए और जुड़ भी जाए और कैसे जुड़ना है आपको अपने ब्लॉक से संपर करना है जी हां आप अगर ग्रामिल इलाके हैं से हैं तो आपने ब्लॉक पर संपर करें और अगर आप सहरी इलाके से हैं तो आप नगर पालिका से समपर करें, लेकिन समूह आप लोग जरू बनाएं, क्योंकि समूह से जुणने से काफी फैयती हो रहे हैं, क्योंकि सरकार के द्वारा काफी योजनाई चलाई जा रहे हैं, जो श्वेम शायता समूह को की महिलाओं को दिया जा रहा है, वर्यदा दी जा रहे हैं उन्हीं को ज्यादा काम मिला इसलिए आप सभी भी जुने की कोशिश कर दें आपको बता दू मैं वर्ष दो हजार बाइस तक देश में बनेंगे पचात्तर लाख महिला जी हाँ वर्ष दो हजार बाइस तक देश में बनेंगे 75 लाग महिला स्वयम शायता समूँ जिहां केंद्रिय क्रिशी एवं किसान कल्याण ग्रामीर विकास और पंचायती राजमंत्री नरेंद्र शींतोमर ने रविवार को कहा कि वर्ष दो हजार बाइस तक देश में कुल 35 लाग महिला स्वयम शायता समूँ एस जी बनाए जाएंगे केंद्रिय मंत्री अंतराश्टिय महिला दिवसपर यह डीडी किशान द्वारा प्रशारित एक लाइव टीवी करेकर में बोड़ रहे थे इस मौके पर उन्होंने कहा कि महिलाओं की सक्रिय भागीदारी से ही प्रधान मंत्री नरेन रमोदी का नय भारत का मिशन साकार हो सकता है तो मन ने कहा देजभर में 7.8 लाक S.A.G. के साथ 6.73 करोड से अधिक महिलाएं जूड़ी हैं और महिलाओं को आजिव का पाने में अधिक सच्छम बनाने के लिए ग्रामीर विकास मंत्राले की वर्षी 2022 तक कुल 75 लाक S.A.G. बनाने की यूजना है उन्होंने महिला स्वयम शहायता समूँ S.A.G. को गरीबी उन्मूलन कारिक्रम की लीड़ बताया तो मन ने बताया कि बेहतर प्रदर्शन के लिए स्वयम सहता समूँ को प्रोषाहित करने के मकसद से ग्रामीर विकास मंत्राले उन्हों के लिए प्रोषकार की विवस्था की गई है उन्होंने कहा कि महिलाओं को आत्मे भर बनाने के लिए 26 साल के दोरान स्वयम सहता समूँ को 2.75 लाग करोण से अधिक कारिण प्रदान किया गया केंद्रिय मंत्री ने बताया कि महात्मा गांधी राष्ट्री ग्रामीर रोजगार गारंटी योजना मने रेगा के तहत कारिबल में 55 फीशती महिलाएं सामिल हैं और दीन द्याल उपाद्याय ग्रामीर कौशले योजना डीडी यू जी के वाई से 4.66 लाग महिलाएं जुड़ी हैं महिलाएं आत्मे निर पर बन नहीं हैं जब से स्वयम सहता समूँ चल रहा है स्वयम सहता समूँ में महिलाने जुड़ कर काफी रोग्रेश गया है काफी काम कर रही है बाकी दीदियां काम करने में जुटी हुई है सभी दिदियां अपनी गरीवी को हटाना चाहती हैं और अपने जीवन को निखारना चाहती हैं गरीवी से शुटकारा पाने चाहती हैं तो सभी दिदियां जो भी हमारी है इस समय समू स्वयता में जुड़ी जीहां स्वयमशाता में जुड़ी वह सभी दिदियां समू से सबी दिदियों से मैंने पूछा जैसे कुछ दिदियों के मैं घर पी गई जैसे कभी एक बैंक संखी से मिली उन्होंने बताया कि पहले मेरे पास कोई इनकम का सुरूत नहीं था मैं घर पे ही बैठी रहती थी मैं इंटर पास की थी लेकिन मुझे कोई काम नहीं था तो ना तो वो ज़्यादा पढ़ी थी क्यों टीचर बन सके या किसी आउरलाइन पे जा सके लेकिन इंटर की थी वो दिदिया अब बैंक सकी बन चुकी है और 3,000-4,000 रुपे महीने कमा रही है तो घर बैठी थी आज वो 3,000-4,000 महीने कमा रही है उन्होंने काफी अपने खुश नजर आई क्योंकि वो भी अपने घर में हिश्चेदारी निभाने लगी खर्च उठाने में उनका घर बहुत ही खुश्वाल हो गया है क्योंकि गरीब दिदियों के लिए 3,000-4,000 महीने की भी नौकरी बहुत होती है क्योंकि उनके पास पहले का इंकम कुछ नहीं था लेकिन अब वो 3,000-4,000 रुपे महीना कमा रही है इसी प्रकार जो है कुछ दिदियां IPRP बनी, PRP बनी, CRP बनी जो भी दिदियां कुछ न कुछ काम जरू कर रही है श्वयम शायता में समू में जूड के कुछ देदियां तो 20 सकी बन गई है उनको भी कच्छा खासा इंकम हो रहा है और उसके साथ साथ कुछ देदियां जो स्वयमसाता समू से रिंड लेके स्वयरोजगार कर रही है अपना खुद का रोजगार कर रही है और वो लोग इस समय काफी खुश नजर आ रही है तो आप लोग अगर स्वयमसाता समू में जूड़ी है तो दीती प्लीस प्लीस आप लोग भी रोजगार करिए कोशिश करिए स्वयमसाता सजी से पैसा लीजिए इधर उधर इन्वेश ना करें ऐसा नहीं कि पैसा लेके पती को दे दे पती कुछ और काम में लगाते फिर कर भरते वक्त आपको दिक्कते आए आप लोग ऐसा ना करिए आप लोग स्वयम पैसा लिजें स्वयम काम केजे कि हमें हिकर ना है पती जो आपके काम कर रहे हैं, उन्हें करने करने दिजे Beijए लेकिन आपको भी कुछ कर के दिखाना है तो आप लोग जो समू से रिड लेजिए उस प्रिंद सीतोमन ने रभीवर को कहा है कि वर्ष 2022 तक जी हां दीदी वर्ष 2022 तक देश में कुल 55 लाख स्वेम जी बनाए जाएंगे तो आप लोग घबडाईये नहीं जो दिया समू में नहीं जुड़े हैं उनके हां भी ICRP की टीम आएगी समू बनाएगी और दीदियों को जुड़ेगी लेकिर उसके पहले आपको प्रेणा टीवी चैनल से जुड़ना होगा क्योंकि जब तक आप जुड़ेंगी नहीं आपको जानकारी नहीं प्राप्त होगी तो पहले तो आप लोग अपने पास जानकारी रखिए कि स्वेम सहता समू है क्या इससे फायदे क्य पहले तो आपको ने रोजगार के आउटसर मिलेंगे दूसरा अगर आपको अमर्जनसी में ततकाल पैसे की ज़रुद पड़ जाये तो आपको सहुकार के पास नहीं जाना होगा इधर उधर किस्त नहीं उठाना होगा भटकना नहीं होगा आप जो स्वेम का बचत करती है जो आपका स्वेम का सजी है आप उसी से रिंड लेकर अपना काम कर सकती है और परसेंटेज भी कम रहता है और उसमें सावकार की तरहां आपके घर पे कोई धंकी देने वाला भी नहीं रहेगा आप जब भी सावकार क्यांसे पैसा लेंगी पैसा तो लेंगी उसके साथ पान हानी भी रहेगा इसलिए कि आपके कभी भी घर पे आजाएंगे ब्याज मांगने लेगेंगे अगर आपके पास नहीं रहा हूँ चलूल भासों का इस्तमाल करेंगे लेकिन अपने समू में ऐसा नहीं होता है अपने समू में आपस में दिरिया बैठती है चर्चाय करत है किसके पास क्या समस्या है उस समस्या का हल धूरती है और अपने समस्या ही पैसा मांगती है और जो किस्त बनाया जाता है उसी से वसूली की जाता है अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आपको कोई भी अबद्र बासा का प्रयोग नहीं करता है और अगर आप सावकार से लेंगे तो आपको कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है जो दिद्याली है उसके बारे में उसे सुरूप से जानती भी होंगी तो चलिए तीदी आज की वीटियो बस इतना ही अगर आपको हमारा वीटियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कर दें लेकिन सब्सक्राइब कर लेना चाहिए पूरी जानकारी है मारे पास को मैंने कितने वीडियो दे रखें आप पहले वाले वीडियो में रसाथे देखिए नई-एवीडियो में देती रहोंगी समु से आने वाले फैयदों के बारे में थन्यवाद झाल झाल